Hello everyone, my name is Chandan Singh and welcome to my channel. So guys, class 9th English lesson 2nd है. यह लिखाए कि The Adventures of Toto, अब इसका मतलब क्या है? देखिए, Toto यहाँ पर एक बंदर का नाम है, और adventures की कई मतलब होते है, सहासी काम भी होता है, और परिशान करने वाले काम भी होता है, तो बंदर है, तो परिशान ही करेगा, तो यह जो Toto है, यानि कि जो बंदर है, इसके adventures, यानि किस तरह की इसने कारनामे दिखाये है, क्या-क्या इसने खिया है, उसके बारे में है, चल यहाँ देखिए, Have you ever had a baby monkey as a pet? यहाँ पर कह रहा है, Have you ever had, actually have a pet का मतलब है कि पाल तू रखना, तो यह present perfect tense है, Have you ever had a, तो उस have का यहाँ पर had हो गया है, एक have जो है, वो present perfect वाला है, और यह जो have है, वर्ब की रूप में काम आया है, देखिए, Grandfather bought Totoo from a Tonga driver for the sum of 5 रूपीज, Past and definite tense का इस्तेमाल है कि जो दादा जी है, Grandfather ने खरीदा, अब यह कोन कह रहा है, जो writer है, जिसने इसको लिखा है, वो कह रहा है कि जो मेरे दादा जी है, उन्होंने खरीदा, भाई का बॉट होगया, खरीदा, क्या खरीदा जी, तो टोटो खरीदा है, यनि की बंदर का बच्चा खरीदा from a Tonga driver, जो टम-टम वाले होते हैं, तो टम-टम वाले driver से एक बंदर का बच्चा खरीदा, कितने में खरीदा, तो amount के लिए for preposition का इस्तमाल होते, जैसे मैंने ये t-shirt 300 रुपए का खरीदा, तो I have purchased this t-shirt for 300, मैं for बोलूँगा, off नहीं बोलूँगा, तो for the sum of 5 रुपीज, तो 5 रुपए में एक बंदर का बच्चा खरीदा, दादाजी ने, तोंगा ड्राइवर, used to, keep the little red monkey tight, देखें, जो टम्टम का जो तांगे का जो ड्राइवर है, used to keep, used to का मतलब है कि ऐसा किया करता था, तो रखा करता था little red monkey को, वो छोटे से लाल से बंदर को, tight, बांद कर रखा करता था, किस चीज से, to a feeding truff, यह truff बोलेंगे, ट्रो नहीं बोलेंगे इसको, truff, इस फो प्रनाउंस करेंगे आपर, feeding truff, हिंदी में क्या मोलते है, जो जानवर है, तो जिस चीज में वैसे खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, इसमें खाते हैं, पीते हैं, नाद यह नादी इस तरीके से बोलते हैं, तो वो जून का कंटेनर है, उसको अंगरेजी में कहते है, feeding truff, खाली truff भी कह सकते हैं, truff भी कह सकते हैं, तो उससे बान दिया था, and the monkey looked so out of place, और जो बंदर था बेचा रहा है, out of place है, यहाँ इडियम फ्रेज के अंदर आता, out of place, इंसान के लिए भी उसकर सकते हैं, आप जैसे आप कहीं पर गए और वहाँ पर आप out of place महसूस करो, अपना पर नहीं लग रहा ह था, so out of place कि बहुत जादा वो अजीब सा महसूस कर रहा था कि पता नहीं क्या है, कहा हूँ मैं, देर, अचा देर मतला वहाँ पर, that grandfather decided he would add the little fellow to his private zoo, तो चुकि वो ऐसा दिख रहा था बंदर, तो चुकि दादाजी है, उन्होंने यह decide किया, यह निश्चे किया, कि he would add, यह तो will नहीं होगा, would हो जाएगा, तो दादाजी ने decide किया, past में decide किया, क्या decide किया, future के बारे में, तो will का would हो जाएगा, decide कि he would add, add का मतलब जोड देंगे, the little fellow, यानि कि छोटे बंदर को to his private zoo, दादाजी ने भहिया, अपना एक private zoo बना रखा था, कि हर तरह कि वो जानवर अ अच्छा सुंदर, अच्छा बंदर था, his bright eyes sparkled with mischief, his bright eyes, उसकी जो bright, चमकीली आखे sparkled, चमक रही थी, चमकी हुई थी, with mischief, शरारत से उचमक रही थी, कहने का मतलब है कि एक तो bright आखे भी थी, और वो sparkled थी, sparkled का मतलब क्या होते है, कि चम चमाहट, with mischief, यानि कि शरारत बहरी चमचमाहट थी आखों में, और या आखी किधर थी, तो बिनीत deep-set eyebrows, deep-set, यह तो eyebrows जब देख रहे हैं, deep-set का मतलब कि इदम ऐसे दबा हुआ, skin में लगा हुआ, ऐसा लगे है, बंदर का eyebrow कैसा होगा, skin के साथ, deep-set, deep-set आखे भी होती है, deep-set eyes का मतलब इदम अंदर हुआ है, हटियों के अंदर ऐसा लगे है, यह आख यहाँ पर है, और यह भावे निकले हुए, इसको deep-set बोलते है, तो deep-set eyebrows, के बिनीत में वो आखे जो की शरारत के चमक से भरी हुई थी, and his teeth, और इसके जो दात से, दात थे, which were a pearly white, pearly white का मतलब है कि वो पर्ल होते है, क मतलब दिखना, तो दात दिखते थे, इना smile की smile की रूप में दिखते थे, that frightened the life out of elderly Anglo-Indian ladies, अब यहाँ एक मुहावरा यूज़ कर दिया इन्होंने, कि frightened the life out of, अगर मैं बोलू कि, you have frightened the life out of me, yesterday I watched a very horror movie, and that frightened the life out of me, इसका मतलब ही कि उसने मुझे डरा दिया, frightened की जगा, scared भी कई पर लगता है, scared the life out of me, यहने कि इदम मेरे अंदर सिर्फ दहसत पैदा करती, तो उस मुहावरे का हैं इस्तमाल किया है, कि उसकी इस तरह की जो हसी थी न, frightened the life out of elderly Anglo-Indian ladies, जो बड़ी उमर की, Anglo-Indian होती थे औरत Anglo-Indian, अधा-ंग्रेज, अधा-ंधा-Indian है, तो इनको वो बिलकुल भैभीत कर दिया करता था, but his hands looked dried up, लेकिन बंदर की जो हाथ है वो बड़े ही dry up, यह तो रूखे दिखते थे as they had been pickled in the sun, बड़े खुमा के लिगा है, as, as though, आपने grammar में as if और as though पढ़ा होगा, हम ऐसे ब बात कर रही है, जैसे मेरी बी-बी हो, you are talking as if you were my wife, यहां आर नहीं लगेगा, वर लगेगा, क्योंकि imagination, वो बी-बी थोड़ी है, तो ऐसे बात कर रही है, तो ऐसे बात कर रही है, जैसे बी-बी हो, तो उसी as if की जगह as though भी लगता है, तो जब गी as though लगेगा तो प्रेज as though they had been pickled in the sun, कि धूप में उनको पिकल किया गया हो, अचार रख दिया गया हो, और अचार रखने पर जो सूख जाते है उस तरीके के हाथ हो गयते, राइटर लोग ऐसे लिखते है, देख लिजे, for many years, कि कई सालो उसे धूप में उसके हाथ हो का अचार रख दिया गया हो, इस तरीके से वो ड्राइड अप थे, yet his fingers were quick and wicked, लेकिन जो उंगलिया थी, वो बहुत ही quick, quick थी, बहुत ही active थी, और wicked थी, wicked का मतलब दुस्ट नुमा भी बता है, कि दुस्ट जैसी, मतलब बहुत जाद active, और अजिव हरकत करने वाली उंगलिया थी, and his tail, और उसकी जो पू पूँच थी, adding to his good looks, कि उसके good looks पे चारचांद लगा रहे थे, अच्छा एक add हो रहा था, अच्छा जी, grandfather believed, और दादा जी को ऐसा यकीन था, कि a tail would add to anyone's good looks, कि अगर पूँच लग जाए तो कोई किसी का फी good look अच्छा हो जाएगा, मतलब अच्छा हो दिखने लगेगे, एक plus point है, also served as a third hand, और जो tail है, देखे, यहाँ पर tail के बारे हैं बात है, बाकी तो यहाँ पर ऐसे दे दिया था, यह main, यह tail आपका है, subject, और यह served है, अपका work, तो जो पूच है, served as a third hand, वो तीसरे हाथ की तरह भी served होता था, उसका इस्तमाल किया जाता था, he could use it, वो इसका इस्तमाल कर सकता था, to hang from a branch, किसी branch से लटकने के लिए इस्तमाल कर सकता था, and it was capable of scooping up, और यह जो पूच है, उसके लिए आया है, कि it was capable of scooping up any delicacy that might be out of reach of his hands, अब कह रहा है कि यह जो पूच है, यह capable था, capable मतलब कि इस पूच में इतनी power थी, कि वो scoop up कर सकत अब कर सकता था, any delicacy, delicacy का मतलब एक food है, एक प्रकार का food ही है, तो उस तरह का भोजन that might be out of reach of his hands, जो उसके हाथों के पहुच से दूर हो, उसको पूच के मदद से भी ले सकता था, ठीक है जी, तो पूच की benefit के बारे में बात हो गए, आगे देखते हैं, grandmother always first, when grandfather brought home some new bird or animal, देखे, grandmother always first, first का मतलब होता है, परिशान होना, बात का बतंगर बना देना, तो जो दादी माती हो, यादा है बात का बतंगर बना देती थी, कब बनाती थी भई, when, when मतलब जब grandfather, brought, grandfather लाते थे, bring से बना brought, लाते थे, home, घर लाते थे, some new bird or animals, actually, यहाँ पर some का मतलब वो नहीं है, कि, जिसे आपको लग रहा हो, अगा some है, तो birds होना चाहिए, animals होना चाहिए, यह जो some है, कई बार ऐसे होता है, कि some का मतलब किसी एक को भी इशारा करते है, कि, ऐसे बोलते कि, कोई राम आया हुआ दरवाजे पर, some Ram has come at the door, ऐसा कहा जा मतलब काफी बात का बतंगर बनाती थी, so it was, it was decided, तो यह decided किया गया, that Toto's presence should be kept secret from her, कि यह जो बंदर है, जो Toto है, उसका जो presence है, उसकी जो उपस्थिती है, should be kept, उसे रखा जाना चाहिए, secret, उसे secret रखा जाना चाहिए, keep secret का मतलब क्या होता, कि उसको चुप रखना, लगे, until time को दिखाता है, मैं यहां से तब तक नहीं जाओंगा, जब तक तु मेरा proposal accept नहीं करेगी, मैं इस तरह की sentence से ज्यादा देता हूं, so don't mind, I will not go from here until you accept my proposal, until मतलब पता नहीं, जब तक वो आ नहीं जाएगा, मैं यहां से जाओंगा नहीं, I will not go from here until he comes back, इस तरीके से तो until she was in a particularly good mood, कि जब तक वो अच्छे good mood में नहीं हो जाए, तब तक इसको छुपाया जाएगा, ठेके जी, Grandmother and I put, sorry, Grandfather and I put him away in a little closet, अब राइटर के शब्दों में है कि दादा जी और मैंने, put him, उसको रख दिया, away, उसको दूर रख दिया, कहां रख दिया, in a little closet, closet, closet का मतलब एक दिवार में ऐसे दरवाजे होते हैं, उसमें अलमीरा जैसे बना होता है, तो इसको उस अलमीरा में रख दिया, opening into my bedroom wall, जो कि, जो खुलता है, opening, थोड़ा, close it के बारे में define कर रहा है, तो यहां पर present participle लगा दिया है, कि जो खुलता है, अब हिंदी कैसे कर, हिंदी में, बिल्कुल अंग्रेजी की हिंदी नहीं हो बाएगी, कि खुल रहा होता है, जीव, into my bedroom wall, यानि कि मेरे bedroom का जो wall है, उसी में वो खुलता है, तो उसी में वो closet है, वाल में होता है, closet, हो गया जी, चलिए, where he was tied securely, जहां पर उसको securely, यानि कि सही से हिवाज़त से ब फैसन का मतलब ही होता है, बांधना या उसको ग्रिप करा देना, तो जो पैग था वो वाल के अंदर ग्रिप था और उससे उसको बांदिया था और अलमारी में रख दिया था, बंदर को अफ्यू आवर्स लेटर, कुछ घंटो बार, वेन ग्रेंफादर एन आई, जब पहले ही हमने cover कर रखा था, with some ornamental paper, एक सजावती paper से हमने दिवार को cover कर रखा था, तो वो जो दिवार है, अच्छा, फिर chosen by grandfather, जिनको वो ornamental paper, जिनको ग्रेंफादर के तवरा choose किया गया था, यह आप chosen देख रहे है, chosen by, written by, submitted by, organized by, filed by, ना जाने कितने by हैं, यह सब आपके past participle है, तो यह बताते हैं, adjective का काम करते हैं, कि जो paper है, ornamental paper, वो paper है, जिसको grandfather के दौरा ही चूज किया गया था, तो उस, वो cover था, तो वो जो wall है, now stood out as naked brick, अब वो दिवारे एक दम रंगी हैं, you know, now stood out, आप ऐसे दिखती, stood out का मतलब कि आप ऐसे वो दिखती है, as naked brick and plaster, और ornamental अगर paper हट गया, तो फिर अंदर क्या बचा, वही टूटा फोटा जो brick plaster है, हीटे plaster होगर दिख रही है, the peg in the wall had been wrenched from its socket, peg in the wall, wall में जो peg था, जो खूटी थी, उसको wrench कर दिया, उसको मोर दिया, खीच लिया, उसको, from its socket, उसके socket से wrench कर दिया, and my school blazer, मेरे school का जो blazer था, ज in shreds, उसको तुकुडो में था, I wondered, मैं तो चकित हो गया, what grandfather, grandmother, अभी जो writer है, writer male है, female है, तो मुझे पता नहीं, तो हो गया या हो गई, जो भी हो, so I wonder what grandmother would say, मैं तो बहुत ही surprise था, कि क्या grandmother कहेंगी, दादी जी क्या कहेंगी, writer male है, Ruskin Bond, I think, नाम है, but grandfather didn't worry, लेकि तो बहु दादाजी को चिंदा नहीं, he seemed pleased with Toto's performance, वो he seemed, seemed का मतलब क्या होता है, कि ऐसा प्रतीत हो रहा था, ऐसा लग रहा था, तो लग रहा था भी feeling देता है, या लगा भी feeling देता है, इसमें आई एंजी नहीं लगा सकते, तो ऐसा लग रहा था, कि दादाजी खुश थे, he seemed pleased with Toto's performance, Toto ने जो कारनामन दिखाया तो उससे दादाजी तो खुश थे भई He is clever He is clever, ये तो भई चतुर है Said grandfather, दादाजी ने कहा Given time, I am sure he could have tied the torn pieces of your blazer into a rope Given time, मतला अगर इसको time दिया जाता, I am sure, मैं बिल्कुल sure हूँ, मैं पक्का हूँ कि he could have tied, ये tied the torn pieces, यानि कि जो टुकडे थे pieces के जो तुमारे blazer के जो टुकडे थे उसको ये बांद करके क्या करता है, into a rope, एक रसी बना देता दादाजी कह रहे है कि अगर थोड़ा और वक्त मिलता तो ये तो कपड़े के जो टुकडे है ना ब्लेजर के इसका रसी बना देता and made his escape और भाग भी जाता from the window, window से made his escape का मतला भी कि अपना भागने का ढूंड लेता, window से His presence in the house still a secret, अभी भी उसकी उपस्थिती घर में secret है Toto was now transfer to a big cage, अब Toto को एक बड़े से पिंजडे में transfer कर दिया गया in the servant's quarter जो कि servant quarter में था where a number of grandfather's pets lived very sociably together जहां पर, where का मतलब है जहां पर a number of, number of मतलब बहुत सारे जो जो दादाजी है, grandfather उनके जो pets है, उनके जो पालतु जानवर है lived रहते थे very sociably आपस में मिल करके समाजी group से रहते थे, सब एक दूसरे से प्यार से रहते थे, एक साथ जैसे कि taught wise कच्छुआ था उस में a pair of rabbits दो खरगोश थे a tame squirrel tame का मतलब तो सिधा करना होता है मतलब कोई squirrel मतलब क्या बोलते है हिंदी में squirrel गिलहरी and for a while my pet goat और for a while for a while मतलब कुछ पल के लिए my pet goat और मेरा जो पेथा आप यह राइटर कह रहा है कि मेरा जो पेथा पाल तो बकरी भी कुछ समय के लिए वहीं पर थी but the monkey wouldn't allow any of his companions to sleep at night देखिए wouldn't allow यहाँ पर wouldn't क्यों दे दिया है यहाँ तो होना चाहँ है कोई चीज़ refuse कर दे बिल्कुल मना करते वहाँ पर direct मना करते तो वहाँ पर didn't की जगा wouldn't लगता है पुराने English आजकल तो लोग बोलते नहीं मुझे लगता है वही उस क्या है कि monkey ने बिल्कुल भी allow नी किया any of his companions कोई भी उनका जो companion था सांती था to sleep at night की रात को कुछ सो पाई बिल्कुल नहीं grandfather who had to leave Dehra the next day to collect his pension in Saharanpur अब यहां कहरा है कि grandfather और who यह who क्या है? who मतलब कौन नहीं है यह who है आपका relative pronoun और who से जो वह क्या बनाता है adjective clause और यह clause क्या करते है यह grandfather इसके बारे में कुछ बताएंगे तो बगल में जो भी होगा इसके बारे में कुछ information देंगे इसलिए adjective clause है तो कहरा है कि जो दादाजी कौन से दादाजी भई? who had to, had to का मतलब जैसे मुझे खाना पकाना पड़ा I had to cook food who had to leave जिनको भई छोड़ना पड़ा देहरा दू next अगले दिन to collect his pension क्यों भई छोड़ना पड़ा अपना pension लेने के लिए pension मिलता है न? जो government employees और जब retire होते तो pension आता तो pension लेने के लिए कहां पे मिलता तो साहरनपूर decided to take him along तो दादाजी ने decide किया आचा यहां देखिए तो grandfather subject है और यह वर्व है decided यह वर्व है लेकिन यह who यह कॉमा देख रहे हैं? इस कॉमा के बाद who से लेकि इस कॉमा तक यह एक clause है एक extra information है इसलिए sentences बड़े नजर आते हैं decided to take him along कि उसको साथ ले जाना सुचा कि यार मैं जा रहा हूं तो बंदर को भी साथ ले चलो नहीं तो यहां तो जीना मुश्किल करतेगा और दादी को पता चल जाएगा unfortunately Durbhagyapur I could not accompany grandfather on that trip राइटर कह रहा है कि भाईया मैं grandfather के साथ उस trip पर नहीं जा सका company का मतलब है किसी के साथ जाना नहीं जा सका but he told me about it afterwards लेकिन इसके बाद उन्होंने मुझे इस trip के बारे में बताया a big black canvas kit bag was provided for toto अब बंदर उसको भी ले जा रहे है तो किसी चीज में ले जाएंगे तो एक bag में ले गए big black canvas kit पुरा canvas kit वाला bag था बड़ा सा काले रंग का बैग था उसको प्रवाइट कराया गया this with some straw at the bottom bottom में कुछ ऐसे घासफूस straw भूस अगरा भी रख दिया था became his new adobe ऐसा लग रहा था कि उसका एक नया adobe हो गया adobe का मतलब निवासस्थान तो ऐसा लग रहा था कि बंदर का एक नया निवासस्थान हो गया when the bag was closed जब उस bag को close किया गया there was no escape तो कोई escape यान की बचने कोई जगह नहीं थी Toto could not get his hands through the opening और किसी भी opening से जहां भी opening होता है chain लगे होते है तो कहीं से भी हात बाहर नहीं निकाल सकता था and the canvas was too strong और जो canvas का बैग था इतना strong था for him उसके लिए to bite his way through क्यों काट के भी अपना रास्ता बाहर नहीं निकाल सकता था इतना strong था His efforts to get out उसका जो परियास था to get out, बाहर आने का only had the effect उसका एक ही परभाव रहा of making the bag roll या तो bag को roll करता था बंदर वो चटपट ऐसे कर रहा है a bag अगर फ्लोर पे है तो bag roll करेगा क्योंकि बंदर उसके इंदर कूद रहा है roll about roll about का मतला इतर उसके इतर roll करेगा on the floor और occasionally jump into the air या वो ऐसे करके जब कूता होगा तो हो सकता है bag भी थोड़ा से jump करे इतना वो शरारती था so an exhibition एक तरीके से परदर्शनी बन गया था that attracted a curious crowd of onlookers onlookers होते हैं जो चलते हैं इधर जाते हैं तो जो जाते हैं तमाशा देखते हैं तो जो crowd वहां से जा रहा था जो onlookers थे उनको बड़ावो curiosity हुई कि यह क्या हो रहा है तो एक तरीकी का exhibition हो गया तो ही कथे हो गया वहां पर on the Dehradun railway platform पे कथे हो गया था Toto remained in the bag Toto भी है बैग में रहा as far as Saharanpour जब तक Saharanpour नहीं आया तो बैग में रहा but while grandfather was producing his ticket at the railway turnstile अब है कि जब I think यह लोग Saharanpour चलेगा थे Toto remained in the bag as far as Saharanpour वहां तक यह bag में रहा but लेकिन while grandfather was producing his ticket जब यह while का मतला है वो process उस वक्त जब ऐसा हो रहा था तो जब यह अपना ticket दे रहे थे at the railway turnstile turnstile का मतला भी कि gate होता है एसे घूमता है वो उस gate से आप निकलेंगे उसको turnstile कहते है तो जब उस turnstile के पास थे तो टिकेट दे रहे थे Toto suddenly poked his head out poke का मतलब एक तो poke करना किसी को ऐसे उंगली दिखाना इशारा करना खरोचना बाहर निकालना बहुत सारे मतलब है उसने अपने मुंडी को बाहर निकाला out of the bag, bag से बाहर निकाला and gave the ticket collector a white green अचा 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 बाहर निकाला ticket collector की तरफ जैसे बंदर हसते है इस तरीके से उह हसा एक white green दिया green का मतलब होता है दान दिखाना wide मतलब चौड़ा तो को जादा ही दान दिखा दिया बंदर ने the poor man was taken aback जो कितना अचा यहां पर यूज किया है phrasal word taken aback का मतलब होता है I was taken aback मैं चकित था तो जो बिचारा आदमी poor man वो बहुल surprised हो गया but with great presence of mind लेकिन दिमाग लगा है presence of mind था and much to grandfather's annoyance और grandfather उसके थोड़ी annoyance मतलब वो जो नाराजगी थी ना उसकी तरफ उससब दिमाग में लगा करके उसने कहा grandfather की तरफ देखा कि बड़ा annoyed दिख रहा है नाराजगी है और यह सब करके उसने पता लगाया और कहा he said, sir you have a dog with you, आपके साथ तो कुटा है फट से देख लीजे with great presence of mind and much सबसे जादा to grandfather's annoyance grandfather की जो नाराजगी है जो अरजव से annoyance थी तरफ उसने कहा sir you have a dog with you आपके साथ तो कुटा है you will have to pay for it accordingly और उससाब से जैसे जानवरों का rule है उससाब से आपको pay करना पड़ेगा जैसे कुटो के लिए rule बने हुए देखे, will have to यहाँ यह you'll का मतलब you will है और will have to का मतलब का मतलब करना पड़ेगा आपको यहाँ पर रुकना पड़ेगा you will have to stay here in vain, वेर्थ में, did grandfather take toto out of the bag फाल्तु में उन्होंने बैग से उसको बाहर निकाला in vain, did he try to prove फाल्तु में, उन्होंने यह प्रूफ करने की कोशिश की that a monkey did not qualify as a dog यह dog नहीं है, यह monkey है और even as quadruped और ऐसा भी नहीं की कोई और चौपाया जानवर हो बहिया यह तो monkey है लेकिन सब व्यर्थ था Toto was classified a dog by the ticket collector वह ticket collector के द्वारा Toto को तो एक dog के ही classified कि उस class में रखा गया क्या बोलते class को वर्गी कृत कर दिया गया कि जा आपितू तो भई कुत्ते श्रेनी में आता है and three rupees was the sum handed over as his fare और तीन रुपे वो टोटल जो amount है तीन रुपेगा handed over उसको दिया गया as his fare तो जो कि monkey को कुत्ता समझ बैठा तो कुत्ते के लिए तीन रुपेगा fine था, fare था, किराया था जो दिया गया then grandfather just to get his own back अच्छा दादाजी अब यह subject है और यहाँ पर लगा दिया है just to get his own back यह जो देख रहे हैं to get his own back यह एक मुहावरा है इसका मतलब होता बदला लेना जैसे to get my own back अपना बदला लेने के लिए तो जो दादाजी है took अब यह subject हो गया है grandfather और यह जो took है यह इसका वर्व हो गया took from his pocket our pet tore twice अब यह आवर इसलिए लगा है क्योंकि वो writer कह रहा है कि दादाजी ने writer कहानी सुना रहा है तो कह रहा है कि दादाजी ने क्या किया वो गुस्सा निकालने के लिए बदला लेने के लिए अपने उस pocket से एक tore twice हमारा जो tore twice है यह जो क्या बुलते कचुवा है उसको बाहर निकाला and said और कहा what must I pay for this तो मुझे इसके लिए क्या पे करना चीए actually आपने सुना होगा what should I pay तो shoot की जगए हम must है कुछ जादा ही जोर दे दे कि अच्छा बताए कि मुझे क्या मैं कितना bound हूँ क्या मुझे पे करना चीए must है न कि मतलब करना ही करना है क्या मुझे पे करना है for this इसके लिए since you charge for all animals since का मतलब है चुकी हाला कि आप तो सारे animal के लिए चार्ज करते हो तो बताओ जी कचुवा है मेरे पास क्या देदू मैं इसके लिए the ticket collector looked closely at the tortoise उस ticket collector ने उस कचुवे को बड़े ही गौर से देखा closely देखा proded it with his forefinger यह होता है forefinger prode का मतलब होता है किसी चीज में आप जिसे उंगली मार के देखेंगे इसको prode कहते है तो proded उसको उंगली मार कर देखा with his forefinger अपने इस उंगली के साथ gave grandfather a pleased and triumphant look और उसके बाद उसने दादाजी के तरफ एक बहुत ही pleased यानि कि खुश है और triumphant यानि कि ऐसे होता है जिसे विजय प्राप्त करके आते है तो जो चेहरे पर जो मुस्कान होती है उस अंदाज में देखा and said और कहा no charge कोई charge नहीं it's not a dog ये कोई कुटा थोड़ी है कोई charge नहीं तो guys अब ये एक पार्ट मैं यहां तक रखता हूँ फिर मैं आगे आपको अगले एपिसोड में कराऊंगा अगले एपिसोड में ये इतना है और ये इतना है अब बस उतना ही छोटा से अगले एपिसोड में हो जाएगा ठीक है जी तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों मिलते अगले वीडियो में till then take care keep practicing and have fun thank you guys